नया साल uddhav thackeray गुट के नेताओं के लिए तमाम तरीके की मुश्किलें लेकर आया है। साल की शुरुआत होते ही uddhav thackeray के खिलाफ में बेनामी संपत्ति को लेकर जांच शुरू हो गई। अनिल परब की 10 करोड़ 20 लाख रुपए की संपत्ति को कुर्क कर दिया गया। संजय राउत के खिलाफ में कोर्ट ने कल गैर जमानती वारंट जारी कर दिया। बात यहीं रुक जाती तो भी ठीक था, लेकिन अब एक और बड़े एक्शन के साथ ही ऐसा लग रहा है कि इन दिनों बड़बोले नेता संजय राउत के सितारे गर्दिश में चल रहे हैं। आप लोग patra chawl लैंड घोटाले से तो अवगत ही होंगे, जिसकी वजह से संजय राउत को तकरीबन 100 दिनों तक जेल में रहना पड़ा था। राउत फिलहाल जमानत पर बाहर हैं और लंबी लंबी डींगे हाँक रहे हैं कि उन्हें तो कोर्ट ने बेइज्जत और बेकसूर साबित करते हुए बरी कर दिया है। अब संजय राउत के खिलाफ में दोस्तों patra chawl लैंड घोटाले में एक बार फिर से शिकंजा कसने जा रहा है। जेल से बाहर आने के बाद में shiv sena की जीत बताने वाले राउत के खिलाफ में ED ने बड़ा कदम उठाते हुए कोर्ट का रुख किया है, जिससे संजय राउत को बड़ा झटका लग सकता है, वो भी बीएमसी चुनाव के माहौल में, बीएमसी चुनाव से ठीक पहले जब uddhav thackeray को राउत की सख्त जरूरत है। राउत के खिलाफ में ED ने क्या बड़ा कदम उठाया है कोर्ट में, इस रिपोर्ट में हम जानेंगे। लेकिन उम्मीद है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारे हौसले सातवें आसमान पर होते हैं। चलिए अब रुक कर लेते हैं बड़ी खबर की ओर। patra chawl लैंड घोटाले मामले में shiv sena के सांसद संजय राउत की मुश्किलें फिर से बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। ED ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में उन्हें दी गई जमानत को रद्द करने की मांग करते हुए हाईकोर्ट का रुख किया है। 31 जुलाई 2022 को संजय राउत को patra chawl के पुनर्विकास में कथित वित्तीय अनियमितताओं और उनकी पत्नी के कथित सहयोगियों से संबंधित संपत्ति के लेन देन के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। हालांकि नवंबर में एक विशेष अदालत ने संजय राउत को जमानत पर रिहा कर दिया। तकरीबन 3 महीने से ज्यादा वक्त तक संजय राउत जेल में रहे थे। संजय राउत की जमानत का विश-, विरोध करते हुए अब ED ने उनकी जमानत रद्द करने की अर्जी पर तत्काल सुनवाई के लिए बॉम्बे हाईकोर्ट का रुख किया है और बॉम्बे हाईकोर्ट से उन्होंने गुहार लगाई है कि संजय राउत की जमानत की जो, जो जमानत पर रिहा किया गया उसे रद्द किया जाए और उन्हें वापस से जेल में डाला जाए। आपको बता दें कि ED ने संजय राउत की जमानत का विरोध करते हुए कहा था कि राज्यसभा सदस्य ने patra chawl पुनर्विकास से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में पर्दे के पीछे से प्रमुख भूमिका निभाई थी। आप patra chawl जमीन घोटाला भूल न जाएं, इसलिए एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं कि आखिरकार ये किस बला का नाम है जिसने संजय राउत की धज्जियां उड़ा करके रखी हुई हैं। साल 2008 में Maharashtra housing and area development authority यानी कि म्हाडा ने real estate firm housing development and infrastructure limited यानी कि एचडीआईएल की सहयोगी company Guru Ashish construction private limited को patra chawl के पुनर्विकास का ठेका दिया था। इसके बाद में जीएसीपीएल, महाडा और सोसाइटी के किराएदारों के बीच 672 घरों में रहने वाले लोगों को फ्लैट उपलब्ध कराने, महाडा के लिए फ्लैट बनाने और बचे हुए एरिया को तीसरे पक्ष को बेचने के समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। हालांकि enforcement directorate का आरोप है कि जीएसीपीएल ने न तो किराएदारों के लिए और न ही महाडा के लिए फ्लैटों का निर्माण किया। इस पूरे मामले में संजय राउत एक बार फिर से लपेटे में आते दिख रहे हैं और ED का कहना है कि पर्दे के पीछे से संजय राउत ने इस पूरे के पूरे खेल को अंजाम दिलाने में सहयोग किया है। और मैंने तभी कहा था जब राउत जेल से बाहर आए थे कि राउत जमानत पर रिहा हो रहे हैं, कोर्ट ने उन्हें कोई भी क्लीन चिट नहीं दी है, क्योंकि संजय राउत की जमानत पर रिहाई के बाद में शिवसेना, एनसीपी, congress ने बड़ा जश्न मनाते हुए यह दावा ठोक दिया था कि राउत तो पूरी तरीके से बेकसूर निकले, जांच एजेंसियों ने modi सरकार के कहने पर उन्हें जबरन परेशान किया था। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जांच एजेंसी का साफ तौर पर कहना है कि परोक्ष रूप से संजय राउत का इसमें इन्वॉल्वमेंट था। ED के इस एक्शन के बाद में राउत के जेल जाने के आसारों को लेकर भी अब महाराष्ट्र में खूब चर्चा हो रही है और बताया जा रहा है और कयास लगाए जा रहे हैं कि संजय राउत की जेल में वापसी फिर से हो सकती है, वो भी बहुत जल्द, क्योंकि एक नहीं बल्कि दो दो मामलों में कोर्ट में राउत के खिलाफ में बड़ी कार्रवाई की गई है। कल आपको पता होगा कि एक अदालत ने उनके खिलाफ में गैर जमानती वारंट जारी कर दिया था। उनके खिलाफ में गैर जमानती वारंट इसलिए जारी किया गया था, आपको पता होगा कि kirit somaiya की पत्नी की तरफ से जो मानहानि का मामला दर्ज किया गया था, तो अब आज ED ने भी कदम उठा करके बड़ा राउत की नींद उड़ा करके रख दी है, क्योंकि संजय राउत जो जेल से रिहा किए गए थे जमानत के बेसिस पर, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कर दिए गए थे क्योंकि तब जो हालिया तौर पर तत्काल रूप से इस मामले पर सुनवाई करने से कहीं ना कहीं कोर्ट ने इनकार कर दिया था। लेकिन अब इसी कड़ी में एक बार फिर से enforcement directorate की स्पेशल टीम ने बड़ा कदम उठाते हुए संजय राउत के खिलाफ में ये जो जमानत, उन्हें जमानत पर रिहा किया गया है, उसको अपोज करते हुए ये मांग की है कि संजय राउत की जमानत को तुरंत खारिज किया जाए, उनकी जमानत को तुरंत रद्द किया जाए और उन्हें वापस से जेल में सेटल किया जाए ताकि हम अपनी इस इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाएं, क्योंकि वो एक पावरफुल नेता हैं, बड़े जो है नेताओं के साथ में उनका उठना बैठना है महाराष्ट्र के, खास करके shiv sena के। तो अगर वो बाहर रहेंगे तो इस मामले को कहीं ना कहीं वो डिरेल करने में सक्षम है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। तमाम सबूतों को टेम्पर करने में सक्षम है, तमाम जो गवाह हैं उन्हें भी डराया धमकाया जाता जा सकता है, क्योंकि संजय राउत को अच्छी तरीके से आप जानते हैं कि वो किस तरीके के नेता हैं, किस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करते हैं, किस तरीके के स्टेटमेंट्स जो है मीडिया के सामने आकर के दे, देते हैं। तो ऐसे में ED ने अब बड़ा रुख जो है फैसला लेते हुए, बड़ा कदम उठाते हुए संजय राउत की जमानत को रद्द करने का आ, के लिए दरअसल गुहार लगाई है कोर्ट में। अब ये देखने वाली बात होगी कि कोर्ट की तरफ से इस प्रकरण में क्या फैसला लिया जाता है, कब सुनवाई की जाती है इस मामले पर और संजय राउत के हक में फैसला आता है या फिर इस बार ED के हक में फैसला जाता है। क्योंकि जमानत पर जब रिहा किए गए थे उस समय ED को बड़ा झटका लगा था, जांच एजेंसी पर बहुत सारे सवाल दागे गए थे एक के बाद एक, इसलिए अब ED भी लगातार अपनी साख को बचाने के लिए इस प्रकरण को बहुत ही गंभीरता से लेते हुए दिखाई दे रही है और राउत की जो गिरफ्तारी है उसको एक बार फिर से मांग की जा रही है कि राउत को गिरफ्तार करके इस मामले की इन्वेस्टिगेशन के आदेश कोर्ट की तरफ से दिए जाएं। तो कुल मिलाकर के संजय राउत के सर पर अब ऐसे दौर में गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है जब uddhav thackeray को संजय राउत की बहुत ही ज्यादा जरूरत है, क्योंकि uddhav thackeray गुट की shiv sena लगातार ताश के पत्तों की तरह बिखरती चली जा रही है, लगातार उसके नेता एक के बाद एक शिंदे गुट में शामिल होते जा रहे हैं या फिर कोई इस्तीफा देकर के भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहा है। बीएमसी के चुनाव सर पर हैं, ऐसे में बीएमसी के चुनाव में uddhav thackeray के साथ में कौन खड़ा होगा, क्योंकि congress पार्टी भी एकला चलो की नीति अपना रही है, sharad pawar अपनी सियासी जमीन तलाश रहे हैं बीएमसी चुनाव में, इसलिए वो खुद अकेले लड़ने वाले हैं। तो ऐसे में sanjay raut uddhav thackeray के लिए एक बड़ा मोहरा साबित हो सकते हैं बीएमसी चुनाव में, क्योंकि sanjay raut उल्टे सीधे स्टेटमेंट देकर के, ऊल जुलूल स्टेटमेंट देकर के कहीं ना कहीं जो तमाम मेन मुद्दे हैं उनसे लोगों का ध्यान भटकाने में कहीं ना कहीं लगे रहते हैं। तो इसी वजह से uddhav thackeray को बीएमसी चुनाव में संजय राउत की बहुत ही ज्यादा जरूरत होगी। लेकिन क्या बीएमसी चुनाव से पहले या फिर बीएमसी चुनाव तक संजय राउत के फिर से बोरिया बिस्तरा जेल में लगने वाले हैं? इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े मुद्दे के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड हमारे बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं, कोई बड़ी खबर लेकर आऊं, तो इसकी नोटिफिकेशन अपने आप और सबसे पहले आपको लग जाए।